नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। Canada में हालात लगातार बिगड़ रहे हैं और कहीं ना कहीं जो Canada और अमेरिका का बॉर्डर है वो अब सिंघू बॉर्डर में तब्दील हो चुका है। इस तरीके से वहां ट्रक ड्राइवर का जो प्रदर्शन है वो जारी है। कहीं ना कहीं लंबी लंबी कतारें वहां देखने को मिल रही है। Canada और अमेरिका के बॉर्डर पर हालात लगातार बिगड़ते जा रहे हैं। दरअसल ये सब कुछ प्रदर्शन हो रहा है प्रधानमंत्री Justin Trudeau के खिलाफ। जिस तरीके से Canada की सरकार अब कोविड नियमों को लेकर कहीं ना कहीं गंभीर है और इसमें एक नया नियम बनाया गया है कि Canada में आवाजाही के लिए अब वैक्सीन सर्टिफिकेशन जरूरी होगा और इसको लेकर जो ट्रक ड्राइवर हैं खासतौर पर जो Canada से अमेरिका जाते हैं और अमेरिका से Canada आते हैं, उनका ये विरोध प्रदर्शन है जो लगातार देखने को मिल रहा है। यानी एक तरीके से वैक्सीन नहीं तो रोजगार नहीं वाला जो नियम Canada की सरकार ने निकाला है उसका लगातार विरोध जो है वो Canada में देखने को मिल रहा है। सिर्फ इतना ही नहीं, इस विरोध प्रदर्शन के चलते प्रधानमंत्री Justin Trudeau को अपना जो आवास है वो तक छोड़ना पड़ा और गुप्त स्थान पर जाकर अपना लेनी पड़ी थी। हालांकि अब Justin Trudeau सामने आए हैं और कहीं ना कहीं इन प्रदर्शनकारियों को एक तरीके से उन्होंने धमकाया है। Justin Trudeau का बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि ओटावा पुलिस की मदद के लिए आरसीएमपी के सैकड़ों अधिकारियों और दस्तों को पहुंचाया गया है। वहीं भारत में Kisan andolan के दौरान Justin Trudeau की ओर से ज्ञान दिया गया था और जब भारत में ये पूरा आंदोलन कृषि कानूनों के विरोध में चल रहा था तो उस वक्त Justin Trudeau ने कई बार भारत के इस अंदरूनी मामले में दखल देते हुए अपना ज्ञान दिया था और कहा था कि Canada जो है वो शांतिपूर्ण आंदोलन का समर्थन करता है, वो किसानों के अगर वो समर्थन नहीं करेगा तो ये उनके लिए ठीक नहीं होगा। सिर्फ इतना ही नहीं, उस वक्त Justin Trudeau की ओर से मीडिया से बातचीत करते हुए ये कहा गया था कि Canada हमेशा शांतिपूर्ण प्रदर्शन और मानवाधिकारों के समर्थन में खड़ा रहेगा और हमें खुशी होगी अगर इसे बातचीत से सुलझा लिया जाए। तो ये ज्ञान जो है वो Justin Trudeau की ओर से देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi और केंद्र सरकार को दिया गया था। लेकिन अब Justin Trudeau के लिए ही कहीं ना कहीं अपनी सरकार को बचाना वहां मुश्किल हो रहा है, जिस तरीके से ये लगातार ट्रक ड्राइवर्स का प्रदर्शन जारी है और अब सिर्फ ये ट्रक ड्राइवर का प्रदर्शन नहीं रह गया है बल्कि अब किसान भी इनके साथ आ चुके हैं और फिर साथ में काउबॉय भी आए हैं। यही वजह है कि लगातार जो ये विरोध प्रदर्शन है ये काफी तेज होता दिखाई दे रहा है। Justin Trudeau के लिए मुश्किलें बढ़ चुकी हैं क्योंकि Canada और अमेरिका आने जाने वाले जो ट्रक ड्राइवर हैं उनके लिए कहीं ना कहीं ये कोविड का नया नियम बनाया गया था और अमेरिका में बड़ी मात्रा में आयात निर्यात कहीं ना कहीं Canada से होता है और यही वजह है कि Justin Trudeau के लिए फिलहाल मुश्किलें कहीं ना कहीं बढ़ती दिखाई दे रही हैं। हालांकि Justin Trudeau की ओर से ये कहा गया है कि लोगों के विरोध प्रदर्शन करने के अधिकार की हम रक्षा करते हैं, लेकिन सबको ये समझ लेना चाहिए कि उन्हें हमारे लोकतंत्र, हमारी अर्थव्यवस्था और हमारे आम नागरिकों की आम जिंदगी को बाधित करने का कोई हक नहीं है, इसे बंद करना ही होगा। हम हालात को नियंत्रण करने के लिए प्रयास कर रहे हैं। ओटावा में ट्रक ड्राइवर कोरोना प्रतिबंधों और वैक्सीनेशन को लेकर काफी नाराज हैं और विरोध प्रदर्शन को हथियार बनाते हुए और कोरोना प्रतिबंध जो लगे हैं उसे हटाने की मांग कर रहे हैं। ये तमाम बातें उनकी तरफ से कही गई, लेकिन सवाल यही उठ रहे हैं कि जब भारत में कृषि कानूनों के विरोध में ये पूरा विरोध प्रदर्शन हो रहा था, ये पूरा आंदोलन चल रहा था और कई बार ये देखने को मिला कि किस तरीके से इस पूरे आंदोलन में राजनीतिक रोटियां सेकी गई, कुछ असामाजिक तत्वों ने कहीं ना कहीं अपने एजेंडे को पूरा करने का काम इस आंदोलन की आड़ में किया, खालिस्तानियों ने कहीं ना कहीं अपने एजेंडे को इस आंदोलन की आड़ में आगे बढ़ाया। जिस तरीके से भारत को कहीं ना कहीं तोड़ने की साजिश लगातार खालिस्तानियों की ओर से रची गई है, लेकिन इस बीच Canada के प्रधानमंत्री Justin Trudeau ने कई बार प्रेस कॉन्फ्रेंस करके भारत के अंदरूनी मामले में दखल दी और इसको लेकर हालांकि भारत के विदेश मंत्रालय की ओर से भी ये कहा गया कि ये भारत का अंदरूनी मामला है और Canada को इसमें बयानबाजी करने का कोई हक नहीं है। लेकिन बावजूद इसके Canada के प्रधानमंत्री Justin Trudeau ने इन तमाम प्रदर्शनकारियों का समर्थन किया। जिस तरीके से देश की राजधानी दिल्ली में 26 जनवरी को जो हिंसा हुई, जिस तरीके से लाल किले पर एक दूसरा झंडा फहराया गया, उसका भी समर्थन Justin Trudeau की ओर से किया गया। लेकिन अब अपने ही देश में कहीं ना कहीं Justin Trudeau घिर चुके हैं, क्योंकि उनके आवास के बाहर भी लगातार प्रदर्शन हो रहा है। लगभग पचास हजार से ज्यादा ट्रक हैं जिन्होंने Canada और अमेरिका की सीमा को बाधित कर रखा है। तमाम आवाजाही पूरी तरीके से ठप है और कहीं ना कहीं ये Canada की अर्थव्यवस्था के लिए भी बड़ा झटका हो सकता है। और यही वजह है कि अब Justin Trudeau ये तमाम बयान दे रहे हैं कि लोकतंत्र और हमारी अर्थव्यवस्था, हमारे आम नागरिकों की आम जिंदगी को बाधित करने का इनका कोई हक नहीं है। लेकिन ये बयान उस वक्त नहीं आया जब हिंदुस्तान में लगातार ये प्रदर्शनकारी अलग-अलग बॉर्डर पर डटे हुए थे और Canada में ये आंदोलन अभी शुरू हुआ है, लेकिन भारत में ये आंदोलन लगभग एक साल तक चला और एक साल तक हिंदुस्तान के अलग-अलग बॉर्डर, राजधानी दिल्ली के अलग-अलग बॉर्डर बाधित रहे। तब ये Canada के प्रधानमंत्री को नहीं दिखा। लेकिन अब चूंकि अपने ही देश में वही परिस्थितियां उनके सामने आकर खड़ी हो गई हैं कि जहां उनके लिए देश को संभाल पाना बेहद मुश्किल हो रहा है। देश की राजधानी ओटावा में लगातार ये विरोध प्रदर्शन अलग-अलग जगहों पर देखने को मिल रहा है, जहां Justin Trudeau के लिए कहीं ना कहीं सरकार बचाना बेहद मुश्किल हो रहा है। और यही वजह है कि अब इस तरीके से इन प्रदर्शनकारियों को डराया और धमकाया जा रहा है। हालांकि भारत में वो तस्वीर इन एक साल में कभी भी नहीं देखने को मिली जब इस तरीके से सरकार की ओर से इन प्रदर्शनकारियों को इस तरीके से चेतावनी दी गई हो या इस तरीके से डराया और धमकाया गया हो। हाँ, इतना जरूर था कि सरकार की ओर से ये जरूर कहा गया कि यह शांतिपूर्ण आंदोलन होना चाहिए, लेकिन उसके बावजूद भी जिस तरीके से इस पूरे आंदोलन में हिंसा हुई, देश का नुकसान हुआ, कितना अर्थव्यवस्था को नुकसान हुआ, लेकिन उस वक्त भी Justin Trudeau इन्हीं प्रदर्शनकारियों और खालिस्तानियों, इन आंदोलनजीवियों का समर्थन कर रहे थे, क्योंकि ये Kisan andolan नहीं था बल्कि कहीं ना कहीं एक एजेंडा इस पूरे Kisan andolan की आड़ में चलाया जा रहा था। लेकिन अब Canada की राजधानी ओटावा में जो कुछ भी हो रहा है वो कहीं ना कहीं Canada के प्रधानमंत्री Justin Trudeau के लिए गले की फांस बन चुका है, क्योंकि पचास हजार से ज्यादा ट्रक चालक हैं जो फिलहाल प्रदर्शन कर रहे हैं और कहीं ना कहीं अब Justin Trudeau की कुर्सी पर भी संकट के बादल मंडराने लगे हैं। और यहां तक Canada के सिख नेता की ओर से कहा गया है, जगमीत सिंह, उनकी तरफ से यह कह दिया गया है कि ट्रक चालक जो हैं वो ट्रूडो सरकार को उखाड़ फेंकना चाहते हैं और ट्रक चालकों के प्रदर्शन से घबराए Justin Trudeau की ओर से ट्वीट करके यह कहा गया है कि प्रदर्शनकारियों से निपटने के लिए बड़े पैमाने पर संघीय पुलिस को तैनात किया गया है। तो किस तरीके से उनके साथ जो Justin Trudeau की सरकार है वो डील कर रही है, ये भी लगातार देखने को मिल रहा है। तो सवाल यही है कि दूसरों को ज्ञान देने से पहले ये सोचना जरूरी है कि अपने आ, अपने देश में भी जब आपकी सरकार है तो इस तरीके का प्रदर्शन सरकार के खिलाफ हो सकता है, सरकार की नीतियों के खिलाफ हो सकता है। तो ऐसे में लगातार जो भारत के सोशल मीडिया यूजर्स हैं वो लगातार ट्वीट कर रहे हैं और Justin Trudeau को कहीं ना कहीं ये जवाब दे रहे, दे रहे हैं कि किस तरीके से Canada के प्रधानमंत्री Justin Trudeau जब देश में Kisan andolan चल रहा था तो वो भारत की सरकार को, प्रधानमंत्री Narendra Modi को ज्ञान दे रहे थे, लेकिन आज अपने ही देश में कहीं ना कहीं इन प्रदर्शनकारियों से छिपने पर मजबूर हो रहे हैं, यानी किन परिस्थितियों में आकर वो खड़े हो गए हैं। जाहिर तौर पर जिस बड़े पैमाने पर फिलहाल Canada में ये विरोध प्रदर्शन देखने को मिल रहा है, कहीं ना कहीं बेहद मुश्किलें जो हैं वो Canada के प्रधानमंत्री Justin Trudeau के लिए आकर खड़ी हो गई हैं, क्योंकि ये जो विरोध प्रदर्शन है ये नई जो कोविड नियम है उसके खिलाफ है कि आवाजाही के लिए जिस तरीके से vaccination certificate in truck driver को दिखाना होगा, इसको लेकर ये तमाम जो विरोध प्रदर्शन है ये देखने को मिल रहा है और ये प्रदर्शन लगातार तेज होता जा रहा है, जहां Justin Trudeau जो कि प्रधानमंत्री है Canada के, उनकी तरफ से इन प्रदर्शनकारियों को धमकी दी गई है और ये कहा गया है कि इनसे निपटने के लिए बड़े पैमाने पर पुलिस तैनात की गई है, इनसे निपटने के लिए तमाम इंतजाम किए जा रहे हैं। लेकिन सवाल यही है कि जब भारत में ये विरोध प्रदर्शन चल रहा था, जब भारत में इस तरीके से कहीं ना कहीं देश को नुकसान पहुंचाने की ये साजिश थी, यह देश की राजधानी दिल्ली में हिंसा करने का षड्यंत्र था। उस वक्त Canada के प्रधानमंत्री जिस तरीके से ज्ञान दे रहे थे, अब लगातार हिंदुस्तान के जो सोशल मीडिया यूजर्स हैं वो ज्ञान दे रहे हैं और कह रहे हैं कि Canada के प्रधानमंत्री Justin Trudeau को अब समझ में आ जाना चाहिए कि आखिर ज्ञान देना और बात है और उस पर अमल करना दूसरी बात है। भारत में Kisan andolan के वक्त भी उन्होंने इस तरीके से ही भारत को ज्ञान दिया था, लेकिन अब अपने देश में ही अपनी कुर्सी बचाना बेहद मुश्किल हो रहा है। हालांकि आज Justin Trudeau की ओर से जरूर कहा गया है, लेकिन कहीं ना कहीं ये विरोध प्रदर्शन बढ़ता जा रहा है। तमाम तस्वीरें सामने आ रही हैं जहां Canada और अमेरिका का जो बॉर्डर है, क्योंकि Canada और अमेरिका के बीच भारी मात्रा में आयात और निर्यात होता है, तो ऐसे में कहीं ना कहीं अगर इस तरीके से ही ये विरोध प्रदर्शन चलता रहा, अगर इसी तरीके से इस पूरे बॉर्डर को बंद करके रखा गया, तो कहीं ना कहीं बड़ा खामियाजा Canada को भुगतना पड़ सकता है। यही वजह है कि Canada के प्रधानमंत्री इस तरीके की बयानबाजी कर रहे हैं, लेकिन हिंदुस्तान में वो जरूर घिर चुके हैं। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।